नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। यहां आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूं Tata Motors के स्टॉक को। क्या Tata Motors का शेयर इस भाव पे ले लेना चाहिए और जिनके पास है उन्हें क्या करना चाहिए? सबसे इंपॉर्टेंट तो ये है, क्योंकि उन्होंने तो बहुत अच्छा पैसा बना लिया है। क्या यहां से भी और तेजी आएगी या हल्का फुल्का प्रॉफिट बुक कर लें, क्योंकि बाजार इस समय वॉलेटाइल हो रहा है। And last and final questions, क्या टाटा मोटर ईवी का सबसे बेस्ट प्ले है? क्योंकि ईवी सबको दिख रहा है कि आने वाले समय का एक बड़ा प्रोजेक्ट है, बड़ा थीम है, वहां पे सब निवेश करना चाह रहे हैं और कर भी रहे हैं। तो क्या Tata Motors उसमें बेस्ट है, और अगर कोई दिक्कत है तो क्या हो सकती है? इन सारे पॉइंट्स को कवर करते हैं एक एक करके। सबसे पहले Tata Motors अगर किसी के पास है उसे क्या करना चाहिए? इसका जवाब यह भाई साहब निश्चिंत होकर होल्ड करना चाहिए। आपको मतलब कोई परेशानी होनी ही नहीं चाहिए इस शेयर में रुकने के लिए, क्योंकि आपका पैसा टाइम टू टाइम बन रहा है, सबसे पहली बात। दूसरी बात, स्टॉक हाइयर हाइज बना रहा है। तीसरी बात, कंपनी के नंबर्स भी अच्छे आ रहे हैं, तो आपका बेचने का मतलब बनता ही नहीं है। आपने एक अच्छे भाव पे एक अच्छी कंपनी का शेयर खरीद लिया है तो आप उसे कैरी करो, कम से कम कुछ नहीं तो यहां से भी जब तक रिजल्ट्स में कोई प्रॉब्लम ना दिखे तब तक तो कैरी करो ही करो। पहले मैं आपको एक पॉइंट बताना चाहूंगा, अगर एक प्रॉब्लम है तो वो प्रॉब्लम है टेस्ला। अगर टेस्ला भारत में आता है तो वो पूरे ईवी सेक्टर के लिए बड़ी प्रॉब्लम का विषय बन सकता है, बाकी कोई टेंशन है ही नहीं। तो आप ऑलरेडी होल्ड कर रहे हो तो आपको टेस्ला से बस बचकर रहना है। टेस्ला आएगा उसके बाद थोड़ा मार्केट डिस्टर्ब होगा, लेकिन मार्केट को कैसे कवर करता है Tata Motors वापस से, वो देखने वाली बात है। अगर वहां पे उसने लीडरशिप ले ली तो फिर सारे के सारे पॉइंट्स पॉजिटिव हैं। दूसरी बात है, क्या हम यहां से फ्रेश एंट्री ले सकते हैं? तो इसका जवाब है बिल्कुल ले सकते हो भाई साहब। सिर्फ टेस्ला वाली प्रॉब्लम है, बाकी कुछ दिक्कत है ही नहीं। क्यों नहीं है उसको समझिए। करंटली स्टॉक क्या ट्रेड कर रहा है? नौ सौ अड़तीस रुपए के भाव पे है। आप ये देख रहे हो नीचे चार सौ का था, पांच सौ का था, छह सौ का, सात सौ का, आठ सौ का, नौ सौ का, अभी साढ़े नौ सौ हो रहा है। आप ये मत देखो साढ़े नौ सौ हो गया, आप ये देखो कंपनी तो वहीं ट्रेड कर रही है। पहले भी अठारह पंद्रह के पीई पे थी, आज भी अठारह पंद्रह के पीई पे है। कंपनी का प्रॉफिट बढ़ रहा है मेरे भाई, कंपनी प्रॉफिट बढ़ा रही है, अर्निंग पर शेयर बढ़ा रही है। पीई रेशियो तो आज भी एटीन का है, तो ट्वेंटी के पीई पे बारह सौ रुपए का भाव निकल के आ रहा है इस कंपनी का करंटली। और ये एक ऐसी कंपनी है जो इस समय मार्केट लीडर है, वो बीस के पीई पे नहीं तीस के पीई तक भी जा सकती है। तो ये यहां से भी ना, मैं बड़ी बात बोल रहा हूं, ये यहां से भी दम रखता है पचास से सत्तर परसेंट के रिटर्न्स की। लेकिन मैं ये नहीं कहूंगा आप इसके चलते खरीदो, मैं आपको सिर्फ ये बोलूंगा कि होल्ड करो। और फ्रेश एंट्री के लिए कोई भी एक डिप आती है पांच सात परसेंट की, उसमें आप एवरेज करो, खरीदो, बस सिंपल, और होल्ड करो, क्योंकि नंबर से लेकर आउटलुक तक सब अच्छा है। देखो मैं बताता हूं आपको एक एक करके, Tata Motors क्या क्या कवर करता है। Tata Motors व्हीकल्स के मामले में टू व्हीलर छोड़ के सब कवर करता है। कमर्शियल व्हीकल में मार्केट लीडर है, बसेस के सेगमेंट में मार्केट लीडर है, ईवी के सेगमेंट में करंटली मार्केट लीडर चल रहा है आपका Tata Motors. आपका बचा क्या? कुछ भी तो नहीं बचा। ट्रैक्टर से लेकर बसेस से लेकर छोटे हाथी जो होते हैं वहां से लेकर सब जगह तो टाटा मोटर है। पैसेंजर व्हीकल्स में भी ईवी के मामले में मार्केट लीडर है और नॉन ईवी में भी अब तो Tata Motors का दबदबा बढ़ रहा है भाई साहब। अब मारुति से ज्यादा नई गाड़ियों में Tata Motors की गाड़ियां दिख रही हैं। तो Tata Motors की दो तीन कारों ने धमाका कर रखा है मार्केट में। तो मेरे को लगता है Tata Motors वो प्लेयर है जो यहां से मतलब पांचों उंगलियां घी में आप डेफिनेटली कैरी कर सकते हो, होल्ड कर सकते हो और निवेशित रहने के लिए तो मतलब हर चीज आपके लिए फेवर में ही है। अब मैं डायरेक्टली नंबर्स की तरफ आता हूं। जैसे कि मैं आपसे कह रहा हूं कंपनी का प्रॉफिट बढ़ रहा है, अर्निंग पर शेयर बढ़ रहा है। ये मत देखो कि कंपनी का शेयर का प्राइस कहाँ गया, ये देखो कंपनी के फाइनेंशियल्स भी तो कितने इंप्रूव हो गए हैं। तो मैं अब आ जाता हूं डायरेक्टली कंपनी के प्रॉफिट्स पे। कंपनी का मार्केट कैप कहाँ पहुंच चुका है? तीन, माफ कीजिएगा मैंने Tata Motors का डीवीआर ओपन कर दिया। जी हाँ, तीन लाख तैतालीस हजार करोड़ पे कंपनी का मार्केट कैप पहुंच गया है और सिंगल को, आ, सिंगल क्वार्टर में कंपनी की सेल एक लाख दस हजार करोड़ की है और प्रॉफिट है सात हजार करोड़ का। बीते बारह महीने में कंपनी ने बीस हजार करोड़ का तो प्रॉफिट बनाया है और कंपनी करंटली 58 के अर्निंग पर शेयर पे बैठी है और ये 70 का अर्निंग पर शेयर हो गया और 20 के मल्टीपल्स मिले तो चौदह सौ रुपए का भाव आ जाएगा, जो कि डेफिनेटली होने की दम रखता है, क्योंकि लास्ट ईयर कंपनी का अर्निंग पर शेयर सात रुपए का था, इस बार साठ रुपए का हो गया। सात रुपए से सिक्सटी रुपीज, सोचो कितना बड़ा जंप है। तो काबिलियत बहुत है भाई साहब, बने रहोगे तो पैसा बनाओगे। अच्छा मैं आपको डायरेक्ट समझाता हूं यार नंबर में। कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ तीन साल की इकतीस परसेंट है और एक साल की है पांच सौ परसेंट। शेयर का प्राइस तीन साल में 43 परसेंट की कैगर से भागा है और एक साल में 113 परसेंट। तो स्कोप तो यहां भी दिख रहा है ग्रोथ के पर्पज से। रिजर्व्स की बात की जाए तो तिरपन हजार करोड़ के रिजर्व्स हो गए हैं, हालांकि उसके सामने बोरोइंग्स में अभी भी एक लाख अट्ठाईस हजार करोड़ की बोरोइंग्स है, बट ये कम हुई है, अच्छी बात ये है, और रिजर्व्स बढ़े हैं। Cash conversion cycle 45 days minus हो चुका है, यानी कि 45 दिन पहले पैसा आ जाता है कंपनी के पास सामान देने से। शेयर होल्डिंग पैटर्न में F I A, D I I और प्रमोटर्स सबके पास अच्छा स्टेक है। पब्लिक के पास सत्रह परसेंट के समथिंग का स्टेक है, जिसमें भी रेखा, रेखा, रेखा राकेश झुनझुनवाला जी के पास लगभग वन पॉइंट सिक्स परसेंट का स्टेक है। तो मेरे को लगता है इस शेयर में कुछ नेगेटिव है ही नहीं, तो आप क्यों बेच रहे हो, मेरे को नहीं समझ में आ रहा, और बेचना चाहिए भी नहीं। तो ये मेरी तरफ से एक डिटेल वीडियो थी, होप आपको सारी जानकारी समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.